नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel में। साथियों, आज मैं राहुल भारद्वाज आप सभी के लिए विषय लेकर के आया हूं आधुनिक ज्योतिष का भाग नंबर सत्रह। चर्चा करेंगे budh grah के बारे में। जिस प्रकार से सूर्य को सूर्य आदि नवग्रहों के अंदर राजा की संज्ञा दी गई है, इसी प्रकार से सभी ग्रहों के अंदर budh grah को राजकुमार की संज्ञा दी गई है। budh को जीवन के अंदर बुद्धि का कारक कहा गया है। budh की अच्छी परिस्थितियां जातक को ज्ञान की पराकाष्ठा पर भी पहुंचा सकती है। बहुत तेज बुद्धि ऐसे जातक की देखी जा सकती है। सूर्य के बहुत नजदीक है budh grah, सबसे नजदीक है सूर्य के, और कुंडली के अंदर भी सूर्य और budh साथ साथ ही, लगभग साथ साथ ही आगे पीछे भ्रमण करते रहते हैं इस ब्रह्मांड के अंदर, और परिस्थितियां कुंडली के अंदर भी वही बनती हैं। या तो सूर्य से पिछली राशि में budh होता है या अगली राशि में होता है, या सूर्य और budh मिलकर के budh aaditya yog व्यक्ति की कुंडली में बना देते हैं। परंतु सूर्य के ज्यादा निकट जाकर के budh grah अस्त हो जाता है, मैक्सिमम अस्त स्थिति में ही देखा जा सकता है, और वक्री परिस्थितियां भी कुंडली कुंडली के अंदर budh की देखी जा सकती हैं। साथियों, budh कुंडली में चार, छह, आठ, बारहवें भाव में शुभ नहीं माना जाता। मीन राशि के अंदर जाकर के budh अपनी नीच राशि में चला जाता है। मीन राशि नीच राशि budh की मानी जाती है और समस्याएं व्यक्ति के जीवन में पैदा हो जाती हैं। मीन राशि से सातवीं राशि क्या बनती है? कन्या राशि। कन्या राशि के अंदर budh उच्च राशि के अंदर माना जाता है और व्यक्ति को हर प्रकार का सुख देता है। नपुंसक भी कहा गया है budh grah को। budh grah जिस भी अपने मित्र ग्रह के साथ लगता है उसकी पावर को इंक्रीज कर देता है या कम कर देता है, दोनों परिस्थितियां होती हैं। दूसरे ग्रह की पावर को भी बढ़ा देता है। सूर्य के साथ बैठ करके बहुत अच्छे योग का निर्माण, अगर वक्री नहीं है, अस्त नहीं है, मित्र राशि के अंदर, मिथुन राशि के अंदर या कन्या राशि के अंदर व्यक्ति का budh aaditya yog बनता है तो ज्ञान की पराकाष्ठा पर ऐसे जातक देखे जा सकते हैं। budh मेष, कर्क, वृश्चिक, धनु राशि के अंदर अशुभ फल देता है। अगर आपकी आप अपनी कुंडली उठाइए, देखिए budh की क्या परिस्थितियां हैं। अगर budh से आपको समस्याएं आ रही हैं, आपकी वाणी में दोष है, वाणी में विकार ला देता है budh, अपनी बात को एक्सप्लेन नहीं कर पाता व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति की इच्छा शक्ति भी खत्म हो जाती है।
कहीं भी अपनी बात को सही तरीके से ना रख पाना, अगर इस प्रकार के दोष आपके जीवन के अंदर हैं, बुध खराब है, तो क्या उपाय आपको करने चाहिए, उपायों के बारे में ही चर्चा की जाएगी इस वीडियो के अंदर। वाणी में शक्ति और तेज तेज बुद्धि का कारक budh grah, किस प्रकार से हम इसे अपने अनुकूल कर सकते हैं। बिना स्किप किए वीडियो को देखना है, लाइक करना है, शेयर करना है वीडियो को और कमेंट जरूर करना है। तो आइए शुरू करते हैं विषय को। गणेश जी की उपासना सबसे पहले तो करना शुरू कर दीजिए तुरंत। ओम गं गणपतये नमः, इस मंत्र का जप प्रतिदिन नित्य सुबह आपने जरूर करना है। दूर्वा, दूर्वा जो हरी दूब होती है, हरी घास होती है, प्रतिदिन गणेश जी को अर्पण करना शुरू कीजिए। गणेश जी की पूजा से बुध बहुत जल्दी बलवान स्थिति में आ जाता है। अगर बुध अपनी नीच राशि के अंदर है, मीन राशि के अंदर है, तो भगवती दुर्गा देवी की उपासना आप प्रतिदिन करें। अगर मीन राशि के अंदर बुध स्थित है, दुर्गा चालीसा का पाठ प्रतिदिन सुबह करना शुरू करें। बुधवार के दिन हरी सब्जियों का दान करें, विशेषकर पालक का दान बताया गया है। पालक का दान आपने करना है जरूरतमंदों के अंदर। कन्याओं को गिफ्ट्स इत्यादि देना शुरू कीजिए। अपनी बहन, मौसी, बुआ को हमेशा प्रसन्न रखिए। अगर बुआ, बहन, मौसी इत्यादि अगर समस्याओं में हैं अपने परिवार के अंदर, तो समझिए आपका बुध खराब है। समस्याओं से समस्याओं से उनको निकालने का प्रयास कीजिए। किस प्रकार से आप उनकी व्यथा को सही कर सकते हैं, बुध अपने आप सही हो जाएगा। सवा किलो हरी मूंग की दाल, साबुत मूंग की दाल ले लीजिए। मंगलवार की रात्रि में इसे भिगो लीजिए, अपने सिरहाने रख लीजिए, सिर के पास भिगो करके रख लीजिए। बुधवार सुबह नहा करके ये अंकुरित अगर हो जाए तो सही है, नहीं तो इसे थोड़ा उबाल लीजिए और इसे गाय को खिला दीजिए। बुधवार के दिन गौ माता को खिला दीजिए। गौ माता की विधिवत पूजा करने के बाद ऐसा आपने कम से कम छह बुधवार करना है। इलायची का भोग भगवान गणपति को प्रतिदिन आपने लगाना है। प्रतिदिन अपने घर के मंदिर में ही इलायची रख लीजिए, भगवान गणपति को इलायची अर्पण कीजिए। बाद में इसे आप प्रसाद स्वरूप भी ग्रहण कर सकते हैं। बुध की वजह से अगर किसी बच्चे में बोलने की आ, बोलने में उसके त्रुटि है, तोतला बोलता है या किसी भी प्रकार की वाणी के अंदर कोई विकार है, तो साथियों, ऐसे जातक को शंख का जल प्रतिदिन पिलाना शुरू कीजिए। बुध अगर खराब है, उसकी वजह से वाणी में विकार है, तो शंख का जल प्रतिदिन उस बच्चे को आपने जरूर खिलाना है। अष्टम में बुध शनि और चंद्र के साथ हो, बुध अगर अष्टम भाव के अंदर शनि और चंद्रमा के साथ बैठ जाए तो जातक को पागल खाने की, जेल खाने की या किसी दवा खाने की यात्रा जरूर करनी पड़ती है जीवन के अंदर। ऐसे जातक को जेल जाना पड़ सकता है या ऐसा जातक की मानसिक परिस्थितियां खराब हो जाती हैं। बुध के साथ शनि और चंद्र का योग अगर अष्टम भाव में पड़ रहा है, जातक नशे पत्ते का शिकार हो जाता है और किसी दवा खाने के अंदर भर्ती करवाना पड़ सकता है काफी समय के लिए। नशा मुक्ति केंद्र इत्यादि में ऐसे जातक को भर्ती करवाना पड़ सकता है। आगे बढ़ते हैं। नशा कभी भी जीवन के अंदर नहीं करना चाहिए व्यक्ति को, किसी भी प्रकार का, वैसे तो किसी को भी नहीं करना चाहिए। बुध जिस व्यक्ति का खराब है, जो व्यक्ति नशा करता है उसके पास भी नहीं बैठना चाहिए। मित्र भी कोई ऐसा नहीं बनाना चाहिए जो नित्य नशा करता हो। अगर बुध मीन राशि के अंदर, नीच राशि के अंदर होकर के पड़ा है तो जातक को अपना नाक छिदवाना चाहिए, नाक के अंदर एक छेद करवा लेना चाहिए। कुछ धारण करना हो, स्त्रियां हैं अगर आप, तो चांदी का कुछ भी आपने धारण कर लेना है। पक्षियों की सेवा करनी चाहिए, पक्षियों को आजाद करवाना चाहिए। पक्षी खरीद करके आप उन्हें आजाद करवा दीजिए, हवा में उड़ा दीजिए पक्षियों को। पक्षियों को दाना डालना शुरू कीजिए प्रतिदिन। बाजरा अगर आप पक्षियों को खिला सकते हैं मच बेटर है। पक्षियों को दाना डालिए। अपने दांत नित्य फिटकरी से साफ करना शुरू कीजिए, क्योंकि मैंने बताया कि बुध किसी भी ग्रह के साथ बैठ करके अच्छी या बुरी परिस्थितियों में उसकी पावर को घटा या बढ़ा सकता है। तो अच्छे ग्रह भी कभी कभी बुध की वजह से अच्छे फल नहीं दे पाते। तो प्रतिदिन आपने नित्य अपने दांत फिटकरी से साफ करने हैं। दांतों को हमेशा साफ रखना है। किन्नर कहीं भी मिले, हिजड़ा कहीं भी मिले, आपने किन्नर को कुछ ना कुछ जरूर देना है, उपहार स्वरूप या दक्षिणा, पैसा इत्यादि भी आप दे सकते हैं। आप गाड़ी में चल रहे हैं, पैसे रखिए, कहीं भी किन्नर दिखे तो उसे पैसे जरूर दीजिए, कितने भी दीजिए, यथा सामर्थ्य पैसे आपने जरूर देने हैं। और भगवान शिव, शिवलिंग का भांग से अभिषेक आपने करवाना है सोमवार के दिन, या हर महीने शिवरात्रि आती है कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को किसी भी ब्राह्मण की, योग्य ब्राह्मण की देखरेख में भांग से शिवलिंग का अभिषेक आपने करवाना है। अपामार्ग का एक पौधा होता है जिसे हम आ, कुछ क्षेत्रों में बरजीटा भी कहते हैं, खेत के अंदर मिलता है, कांटे होते हैं उसके ऊपर, कपड़ों के ऊपर चिपक भी जाते हैं कांटे। अपामार्ग का पौधा इसे कहते हैं, आप गूगल भी कर सकते हैं। अपामार्ग के पौधे के अंदर प्रतिदिन सुबह आपने जल से अभिषेक करना है, इकतालीस डेज, इकतालीस दिन रेगुलर इस कार्य को करना है।
बुधवार के दिन अगर उपवास रख सकें तो भगवान गणपति के निमित्त आपने उपवास रखना है। ओम गं गणपतये नमः मंत्र का सारा दिन जप करना है और दोपहर बाद संध्या काल में पांच छह सात बजे शाम को आपने दूर्वे की एक माला बनानी है, हरी दूब की माला बनानी है। गणेश जी को दूर्वा अधिक प्रिय है। लड्डू का भोग लगा करके ये दूर्वे की माला आपने भगवान गणपति को अर्पण कर देनी है। साथियों, आशा नहीं पूर्ण विश्वास है मुझे कि जानकारी आपको ये अच्छी लगी होगी। एक महत्वपूर्ण जानकारी और, हम अपने YouTube channel Hindu jyotish पर प्रतिदिन लाइव आकर के आपकी कुंडली का विश्लेषण करते हैं निशुल्क। तो बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पर क्लिक कीजिए। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, वहां भी हम लाइव आकर के निशुल्क कंसल्टेंसी देते हैं कुंडली की, ठीक है। और फोन कंसल्टेंसी अगर चाहिए तो पेड कंसल्टेंसी है, लिमिटेड से चार्जेस हैं, फोन से कनेक्ट हो सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर भी दिया गया है, वहां से आप अपनी अपॉइंटमेंट फिक्स करवा सकते हैं। साथियों, और नए नए विषय प्रतिदिन आपके लिए लेकर के आता रहूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।